chemical bonding के अंदर दो जगह बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज रहते हैं। एक तो तब जब उनसे यह पूछा जाता है कि इस मॉलिक्यूल के अंदर कोवेलेंट बॉन्ड पोलर है या नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड है, वो एक अलग सवाल है। लेकिन जब ये पूछा जाता है मॉलिक्यूल पोलर है कि नॉन पोलर है, तो वो एक अलग सवाल है। इन दोनों में बहुत परेशान रहते हैं हमेशा। बच्चों एक बात याद रखना, मॉलिक्यूल्स के अंदर कोवेलेंट बॉन्ड का पोलर होना नॉन पोलर होना वो एक अलग सिनेरियो है, लेकिन मॉलिक्यूल का पोलर होना नॉन पोलर होना वो अलग मैटर है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है मॉलिक्यूल के अंदर जो कोवेलेंट बॉन्ड है वो तो पोलर है, लेकिन वो मॉलिक्यूल ही नॉन पोलर है, ऐसा भी देखने को आपको मिलेगा। जैसे सपोज करिए, अब आप देखिए ये है बी एफ थ्री। अब ये bond covalent bond different atom के बीच में बना हुआ है। अगर दो डिफरेंट एटम के बीच में बॉन्ड बना है तो इसके अंदर का बॉन्ड पोलर है, इसके अंदर का बॉन्ड कैसा है, पोलर है। लेकिन आपसे पूछा जाए ये मॉलिक्यूल कैसा है ये बता दो बेटा, तो ये मॉलिक्यूल नॉन पोलर है। मॉलिक्यूल कैसा है, नॉन पोलर है। क्वेश्चन समझ गए आप अलग अलग। इसके अंदर का बॉन्ड तो पोलर है, लेकिन ओवरऑल मॉलिक्यूल कैसा है, नॉन पोलर है। तो इस चीज को आपके अंदर कोई कंफ्यूजन ना रह जाए, आज हम बात करेंगे polar and non polar molecules के बीच में कैसे आइडेंटिफाई करेंगे पोलर मॉलिक्यूल्स, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स। तो आइए बच्चों वीडियो को स्टार्ट करें। इससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। आपको एक एग्जांपल और बताते हैं। मान लीजिए हमारे पास है कार्बन डाइऑक्साइड। आपसे पूछा गया बताओ कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर कोवेलेंट बॉन्ड पोलर है कि नॉन पोलर है, तो आप देखिए ये है कार्बन डाइऑक्साइड, डिफरेंट एटम के बीच में बॉन्ड बना हुआ है, इसका मतलब है ये बॉन्ड कैसा है, पोलर है। लेकिन अब आपसे पूछा जाए बताओ कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल कैसा है, पोलर है कि नॉन पोलर है, तो ये मॉलिक्यूल कैसा है, नॉन पोलर, नॉन पोलर। देखिएगा, जबकि इसके अंदर बॉन्ड पोलर है, लेकिन ओवरऑल मॉलिक्यूल कैसा है, नॉन पोलर। तो आइए बच्चों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कौन सा मॉलिक्यूल पोलर है, कौन सा मॉलिक्यूल नॉन पोलर है। हमेशा एक बात याद रखिएगा, डाइपोल मोमेंट म्यू रिजल्टेंट अगर इज इक्वल टू जीरो है, इसका मतलब हमारा कंपाउंड कैसा है, नॉन पोलर। अगर dipole moment mu resultant zero है तो कंपाउंड नॉन पोलर होगा। लेकिन यही म्यू रिजल्टेंट is not equal to zero है, तो इसका मतलब है कि हमारा कंपाउंड कैसा हो जाएगा, पोलर हो जाएगा। ये बात आप हमेशा याद रखेंगे। Mu resultant zero, non polar molecule. अगर mu resultant not equal to zero, polar होगा मॉलिक्यूल। देखिएगा पहला रूल है all diatomic molecule of like atom. ध्यान दीजिएगा, diatomic molecule of like atom. पहली चीज डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल हो, दो एटम से मिलके बने हो और वो लाइक एटम हो, यानी दोनों सेम एटम हो, तो वो हमेशा नॉन पोलर होंगे। नॉन पोलर होंगे इसका मतलब म्यू रिजल्टेंट उनके लिए क्या आएगा, जीरो आएगा। ठीक, जैसे example H two, O two, N two, F two, B R two etcetera. जितने भी डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स हैं और लाइक एटम से बने हुए हैं, वो मॉलिक्यूल हमेशा नॉन पोलर होंगे। उनके लिए डाइपोल मोमेंट रिजल्टेंट की वैल्यू कितनी आएगी, जीरो आएगी। आप अगर वीडियो को पूरा देख लिए तो कभी कोई क्वेश्चन आपका गलत होगा ही नहीं। दूसरा रूल क्या है, all diatomic molecule of unlike atom. Unlike atom यानी अनलाइक का मतलब डिफरेंट एटम। डाई एटॉमिक तो हो लेकिन वो डिफरेंट एटम से मिलके बने हो तो वो मॉलिक्यूल्स हमेशा क्या होंगे, पोलर होंगे। और अगर पोलर होंगे तो उनके लिए म्यू रिजल्टेंट डाइपोल मोमेंट की वैल्यू कितनी आएगी, नॉट इक्वल टू जीरो आएगी, कभी भी जीरो नहीं होगी। जैसे, जैसे देखिए H F, H C L, C O, N O, ये सब के सब डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल्स हैं, दो डिफरेंट एटम से मिलके बने हुए हैं, तो इनके बीच ये मॉलिक्यूल्स कैसे होंगे, पोलर मॉलिक्यूल होंगे। इनका डाइपोल मोमेंट कभी भी जीरो नहीं आएगा। अब जब तीसरे रूल को समझिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार सवाल आता है आईटीजेई में, नीट में। ऑल पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स, अब यहां डाई एटॉमिक की बात नहीं हो रही है, पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स, ठीक है। All polyatomic molecules of formula A X N, A X N, ऐसा मॉलिक्यूल जिनका फार्मूला कैसे बनता हो, ए एक्स एन, और यहां पर ए क्या है, ए है सेंट्रल मेटल। तो देखिएगा दो सिचुएशन है। पहला situation are non polar, non polar if A having no lone pair of electron, अगर इस सेंट्रल एटम पर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं होगा तो वो होगा नॉन पोलर, और नॉन पोलर होगा तो डाइपोल मोमेंट म्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। याद रखिएगा, जैसे अभी अभी बताया B F three non polar, central atom पे लोन पेयर नहीं है। C O two non polar, central atom पे लोन पेयर नहीं है। C C L four, C H four, P C L five, S F six, ये सब के सब कैसे मॉलिक्यूल्स हैं? सेंट्रल एटम पर किसी के भी लोन पेयर इलेक्ट्रॉन नहीं है और पॉलीएटॉमिक हैं, और ये सब के सब नॉन पोलर हैं, और इनके लिए डाइपोल मोमेंट की वैल्यू क्या आएगी? जीरो आएगी। अब जरा इसी का दूसरा रूल देखिएगा, आर पोलर, पोलर हो जाएगा if A having lone pair of electron. अगर इस ए के पास लोन पेयर नहीं होगा सेंट्रल एटम पर तब तो नॉन पोलर हो जाएगा, और अगर सेंट्रल एटम पे लोन पेयर आ गया तब आपका कंपाउंड पोलर हो जाएगा, और अगर पोलर हो जाएगा तो उसके dipole moment mu is not equal to zero आएगा। ध्यान दीजिएगा, जैसे हमने ले लिया ammonia with one lone pair, water with two lone pair, PCl3 with one lone pair, SO2 with one lone pair, etcetera. देखिए ये जितने भी मॉलिक्यूल हैं इनके सेंट्रल एटम पे लोन पेयर है, और अगर सेंट्रल एटम पे लोन पेयर आ गया तो आंख मूंद के वो हमेशा कैसा हो जाएगा? पोलर हो जाएगा। और अगर सेंट्रल एटम पे लोन पेयर नहीं है तो वो क्या हो जाएगा? नॉन पोलर हो जाएगा। देख लीजिए। अब बच्चों अगला रूल है, इधर लिखा हुआ है all polyatomic molecules of formula A X N Y M. इस बार फार्मूला है A X N Y M type का फार्मूला होगा, कोई घबराने की बात नहीं है। ए एक्स एन वाई एम का सीधा सा मतलब है अगर कोई मॉलिक्यूल तीन डिफरेंट एटम से मिलके बना हो, तीन एटम नहीं, थ्री डिफरेंट एटम से मिलके बना हो, तो वो कंपाउंड ऑलवेज पोलर होगा। तो वो कंपाउंड कैसा होगा? पोलर होगा, पोलर होगा। उसके लिए dipole moment mu is not equal to zero. और इसका मतलब क्या है? सिंपल सा, three different atom, three different atom. अगर कोई कंपाउंड तीन डिफरेंट एटम से मिलके बना हो तो वो हो जाएगा A X N Y M type का फार्मूला, और वो हमेशा पोलर होगा चाहे कुछ भी हो जाए। एग्जाम्पल लेके आपको दिखाते हैं। अब हम आपको इसका एग्जाम्पल लेके दिखाते हैं। थ्री टाइप के एटम से मिलके बना हुआ कंपाउंड पोलर होगा। जैसे सपोज करिए हमने कोई कंपाउंड लिया सी सी एल फोर, तो ये तो नॉन पोलर है। ये क्या है? नॉन पोलर, क्योंकि दो ही टाइप के एटम से मिलके बना हुआ है और सेंट्रल एटम पे लोन पेयर भी नहीं है। लेकिन इसी से हम अगर कंपाउंड बनाएं तो ये हो जाएगा C S three C L. ये तीन डिफरेंट एटम से मिलके बना है, कार्बन, हाइड्रोजन, क्लोरीन, तो ये हमेशा पोलर होगा। और बना लें C H two C L two ये भी पोलर होगा, और बना लें C S C L three, ठीक, तो ये सब के सब कैसे हो जाएंगे, पोलर हो जाएंगे। और इसी से अगर हम बना लें सी एच फोर तो ये कैसा हो जाएगा, नॉन पोलर हो जाएगा, क्योंकि फिर से दो एटम आ गया। अब बच्चों हमेशा याद रखना, जो ये डाइपोल मोमेंट म्यू है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ई एन डी के। ये बहुत सारे I T J और नीट के क्वेश्चन को डायरेक्ट सॉल्व कर देता है। Dipole moment mu is directly proportional to E N D. E N D मतलब इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस। ई एन डी जितना ज़्यादा रहेगा डाइपोल मोमेंट उतना ज़्यादा रहेगा। जैसे, जैसे H F, H C L, H B R, H I, हमसे इनके डाइपोल मोमेंट्स पूछे गए, तो हमें एक बात तो पता है कि जैसे जैसे हम ऊपर से नीचे चलेंगे ई एन डी घटेगा, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस घटेगा, और ई एन डी घटेगा तो डाइपोल मोमेंट भी घटेगा। तो डाइपोल मोमेंट म्यू क्या हो रहा है, घट रहा है। डाइपोल मोमेंट क्या हो रहा है, घट रहा है। अब जैसे ये हाइड्राइड्स हैं, हमें एक बात पता है, इनका डाइपोल मोमेंट देखना है तो जैसे जैसे ऊपर से नीचे चलोगे ई एन डी घटेगा, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस घटेगा, तो डाइपोल मोमेंट क्या होगा, घटेगा। टॉप टू बॉटम चलने पर देखिएगा, लीजिए। अब जो आपने ये रूल्स लिखा है dipole moment mu is directly proportional to E N D, इसका एक ही एक्सेप्शन दुनिया में है, एक्सेप्शन, क्योंकि साइंस में तो एक्सेप्शन रहता ही है। अगर आपसे पूछा जाए कि सी एच थ्री एफ और C H three C L में किसका डाइपोल मोमेंट ज़्यादा है, तो इससे तो भाई आपको लगेगा इलेक्ट्रोनिगेटिविटी का डिफरेंस इसमें ज़्यादा है तो इसका डाइपोल मोमेंट ज़्यादा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। डाइपोल मोमेंट ज़्यादा है इसका, लेकिन ये इकलौता एक्सेप्शन है, इसे आप अलग से याद रखिएगा। और ऐसा इसलिए भी होता है due to small size of fluorine, क्योंकि फ्लोरीन का साइज बहुत स्मॉल है इसलिए ऐसा एक्सेप्शन पैदा हो जाता है। लेकिन अगर वहीं पे आपसे पूछ दिया जाए सी एच एफ थ्री और सी एच सी एल थ्री में किसका डाइपोल मोमेंट ज़्यादा है, तो फिर इसी का ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि एक्सेप्शन तो केवल एक ही है। लीजिए, एक्सेप्शन केवल यही है, बाकी तो हर जगह इसी से सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। अब एक सवाल जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्वेश्चन कि अमोनिया है एन एच थ्री और है एन एफ थ्री, वो पूछते हैं बताइए किसका डाइपोल मोमेंट ज़्यादा है, म्यू किसका ज़्यादा आएगा। बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, हम इधर बना के आपको दिखा रहे हैं, देखिएगा ये नाइट्रोजन है एक हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन, तीसरा हाइड्रोजन और एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन है अमोनिया पर। वहीं पर अगर हम एन एफ थ्री का डायग्राम बना लें तो ये फ्लोरीन, दूसरा फ्लोरीन, तीसरा फ्लोरीन और एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन इस पे भी है। अब ध्यान दीजिएगा, क्योंकि डाइपोल मोमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है तो उसको हम डायरेक्शन के साथ देखेंगे। नाइट्रोजन और हाइड्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज़्यादा? नाइट्रोजन की। तो ये बॉन्डेड इलेक्ट्रॉनों को ऊपर खींचेगा, ये भी बॉन्डेड इलेक्ट्रॉनों को ऊपर खींचेगा, ये भी बॉन्डेड इलेक्ट्रॉनों को ऊपर खींचेगा और लोन पेयर तो ऊपर है ही है। तो बताइए वन टू थ्री फोर, चार डाइपोल मोमेंट जुड़ जाएंगे। इधर देखिए नाइट्रोजन फ्लोरीन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस किसमें ज़्यादा है? फ्लोरीन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को इधर खींचेगा, ये भी बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को नीचे खींचेगा, ये भी बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को नीचे खींचेगा, लेकिन लोन पेयर ऊपर डायरेक्शन है, यानी यहाँ पर तीन प्लस हो रहे हैं और एक माइनस हो जा रहा है, और यहाँ पे चारों प्लस हो रहे हैं, तो डाइपोल मोमेंट ज़्यादा किसका होगा? अमोनिया का। इसीलिए कहा जाता है mu ammonia is greater than mu N F three. लीजिए, अमोनिया का डाइपोल मोमेंट एन एफ थ्री से ज़्यादा आता है। तो बच्चों आज की वीडियो आपने देखा कैसे पहचानते हैं कोई मॉलिक्यूल पोलर है या नॉन पोलर है, डाइपोल मोमेंट का कंपैरिजन कैसे करते हैं, किसका डाइपोल मोमेंट ज़्यादा है किसका कम है। तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।